नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Astrologicalguruji में। और हमसे जुड़ने के लिए हमारे चैनल को subscribe कर सकते हैं और साथ में ही बेल आइकन को दबाएं जिससे आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके।
दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपके साथ कुछ ऐसी बातें शेयर करने वाला हूं जिन्हें आपको हमेशा गुप्त रखना चाहिए। कुछ बातें जो आपको किसी के साथ शेयर नहीं करना चाहिए। वैसे तो किसी के दिल की बात शेयर करने से हमारा दिल हल्का हो जाता है और हम उसके करीब आ जाते हैं, लेकिन कुछ बातें ऐसी होती हैं जो भूल कर भी कभी किसी को नहीं बतानी चाहिए किसी भी सूरत में। ये कुछ बातें जो हमें किसी के साथ शेयर नहीं करनी। अगर हम ये बातें किसी के साथ साझा करते हैं तो आपको जीवन में कई समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। दोस्तों, सबसे पहली और सबसे बड़ी गलती जो हम करते हैं वो हम करते हैं अपने लक्ष्य और भविष्य की योजनाओं के बारे में दूसरों को बताकर। हमें कभी भी अपने लक्ष्य और भविष्य की योजनाओं के बारे में कभी भी किसी को नहीं बताना चाहिए। शायद आपको ये थोड़ा अजीब लगे, लेकिन यह सच है। जब आप अपने लक्ष्य और विकास के बारे में लोगों से बात नहीं करते तो आपके लक्ष्य को प्राप्त करने की संभावना अधिक होता है। आप लोगों को अपना योजनाओं के बारे में क्यों बताते हैं? जब आप अपनी योजनाओं के बारे में सुनते हैं तो आप खुद को स्मार्ट महसूस करते हैं या आपके दोस्त आपकी पीठ थपथपाते हैं। शायद ऐसा ही होता है, लेकिन ऐसा करने से आपके मन में अपने उद्देश्य और लक्ष्य को प्राप्त करने की ललक कम हो जाता है, क्योंकि सिर्फ अपने उद्देश्य के बारे में लोगों के बताने से आपको लगता है कि आप उस उद्देश्य में कुछ हद तक सफल हो गए हैं। लोगों की तारीफ सुनकर आपको ऐसा लगता है कि आपको मेहनत करने की जरूरत नहीं, इसलिए आप अपने लक्ष्य के प्रति दृढ़ नहीं हो पाते और आप अपने उद्देश्य को पूरा नहीं कर पाते। इसलिए कभी भी अपने लक्ष्य और अपने भविष्य की योजनाओं के बारे में किसी को कुछ मत बताओ। और दोस्तों, दूसरी बात, अन्य लोगों के रहस्यों को किसी दूसरे इंसान से साझा ना करें, क्योंकि आज के वक्त में और पुराने वक्त में और आने वाले वक्त में भी अधिकतर लोग करते थे, करते हैं और करते रहेंगे, क्योंकि आपको कभी नहीं करना। किसी भी व्यक्ति से किसी के बारे में बुरी तरह से बात नहीं करनी चाहिए, जिसके लिए आपको शर्म आनी चाहिए। इसी के बारे में निगेटिव बात करने से आपको तो अच्छा लगेगा, लेकिन इन बातों के आधार पर कोई और आपको जज कर सकता है। ये आपके व्यवहार को निर्धारित करता है। जो लोग दूसरे के बारे में बुरी बातें करते हैं उन पर कोई विश्वास नहीं करता, बल्कि लोग उनके बारे में सोचते हैं ये किसी तीसरे के सामने उनकी भी बुराई करते होंगे। तो इसलिए ये गलती कभी ना करें। दोस्तों, ये थी वह दो पॉइंट जो मैंने आपके साथ शेयर करना चाहता था। वीडियो तो वीडियो को लाइक करें और कमेंट बॉक्स में अपनी राय बताएं और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे चैनल को subscribe करें। धन्यवाद दोस्तों।